Wire of mass a wire of mass capital M is hanging, then the ratio of extensions in upper and the lower part. Easy है वैसे तो देखिए। सी एक पूरी रॉड अगर मैं कंसिडर करता हूँ तो ये L कॉमा M हो जाएगा, ये इसका सेंटर है तो ये M बाई टू हो जाएगा, L बाई टू हो गया, M बाई टू हो जाएगा, L बाई टू हो जाएगा, ठीक है, ओके। तो upper part and lower part की बात कर रहा हूँ तो मैं देखिए यहाँ पर if I consider this to be your upper part, ठीक है, अगर upper part है यहाँ पर तो इसका मास भी कितना हो जाएगा, m बाई टू है, और we we can see that जो नीचे वाला पार्ट है वो इसके अंदर हैंग कर रहा है, ठीक है। नाउ सी अगर ये m बाई टू है तो हमें सेंटर ऑफ मास वाली बात से पता है कि ये Wire मासलेस नहीं है, तो इसके अंदर अलग अलग टेंशन होगी और अलग अलग extension होगी। तो फॉर दैट हम लोगों ने क्या किया था कि हम लोगों ने इसको, इसके मास को आधा करके नीचे की तरफ ऐड कर दिया था, अग्रीड। तो ये अपर के लिए हो जाता है, ठीक है। तो अभी क्या पूछा है, अपर के लिए क्या पूछा है, extension के बारे में पूछा है, क्योंकि मटेरियल सेम है तो आपके पास क्या हो गया, y is equals to FL by A delta L, which implies delta L upper is FL by A Y. Now see, यहां पर जो अपर वाला पार्ट है के लिए उसके लिए फोर्स कितना हो जाएगा, m by फोर है ये, तो three M G by four into L by two upon A into Y, right. L by two क्यों किया, आधी रॉड है और m बाई फोर इसको ऐड करने पर आया, तो हमारे पास फाइनली ये वाला एक्सप्रेशन आ जाता है। सिमिलरली जो डेल्टा एल लोअर आपके पास आता है वो आ जाता है यहां पर, इसको देख भी लेते हैं चलिए, कि अगर मैं एक रॉड को यहां पर ये ले लेता हूं तो ये नीचे वाले के केस में तो सिंपल m बाई टू ही आएगा, m बाई टू है तो ये m बाई फोर आ जाएगा यहां पर, और l बाई टू वो का वही रहेगा। तो ध्यान से देखिए यहां पर m g by four into L by two upon A into Y, right. तो दोनों का जब हम रेशियो ले रहे हैं तो delta L upper L lower is, पूरी चीज कैंसिल हो गई, M G L by four, M G L by four, L by two, L by two और ये सब पूरा कैंसिल हो जाता है। तो फाइनली आपके पास एक्सप्रेशन आता है थ्री इज टू वन का, तो ऑप्शन नंबर ए ये हो जाता है। समझना वाला वाला पॉइंट यही है। और ये वाली बात कि अगर ये इस तरीके से दे, मासलेस रॉड नहीं है या Wire नहीं है तो extension होता है, तो उसी का हम लोग नीचे की तरफ ऐड भी उसके मास को कर लेते हैं, जिससे आंसर आ जाता है। देखिए m बाई टू तो नीचे वाला रॉड के लिए था और इसका m बाई टू था, और m बाई टू का आधा कितना हुआ, m बाई फोर, तो ओवरऑल में उसमें मैंने उसको ऐड कर दिया। और सेकंड वाला जो केस लिया, जो लोअर वाला है, लोअर वाले केस में।
उसमें सिंपली एम बाई टू का एक और आधा ले लिया, एम बाई फोर आ जाता है। तो this is your three to one.